A TRIUMPH OF SURGERY PART-3. Okay students, listen very carefully. We could hardly believe it when the brandy came to put a final edge of Tricki's constitution. हमें बड़े कठिनाई से विश्वास हुआ जब ट्रिकी के शरीर को अंतिम रूप से बनाने के लिए ब्रांडी की बोतल आने लगी। For a few nights the fine spirit was rolled around, inhaled and reverently drunk. फिर डॉक्टर साहब कहते हैं कि कुछ रातों तक हमारी भावना या हमारी, हमारा शरीर झूमता रहा, मदहोशी से सांस लेता रहा और सम्मानपूर्वक ब्रांडी पीता रहा। कहने का मतलब है कि ब्रांडी आई थी पीने के लिए ट्रिकी के लिए, लेकिन इसका एंजॉय उठा रहे हैं डॉक्टर साहब और उनके साथी। They were days of deep content. वो दिन बहुत ही गहरी संतुष्टि के दिन थे। Starting well with the extra egg in the morning improved, जिसकी शुरुआत मॉर्निंग में एक्स्ट्रा अंडा खा करके होती थी, अपने बॉडी को सुधार करके होती थी। And sustained by the mid day wine, और लगातार दोपहर में वाइन चलती थी, यानी हम लोग वाइन पीते थे। And finishing luxurious round the fire with the brandy, और जब रात होती थी तो हम लोग आग के पास गोला बनाकर बैठकर ब्रांडी पीते थे। यानी डॉक्टर साहब को मौजा ही मौजा था। It was a temptation to keep Tricki on as a permanent guest. ये इच्छा प्रकट की गई कि ट्रिकी को एक परमानेंट मेहमान बना लिया जाए, क्योंकि ट्रिकी से फ़ायदा हो रहा था तो उसे परमानेंट गेस्ट बनाने के बारे में विचार हो रहा था। But I knew Mrs Pumphrey was suffering, लेकिन मैं जानता था कि मिसेज पम्फ्री पीड़ित थी। एंड आफ्टर ए फोर्टनाइट, और चौदह दिन के बाद, felt compelled to phone and tell her that, मैं उसे फ़ोन करने के लिए प्रेरित हो गया और मैंने उसे बताया the little dog had recovered, कि छोटा कुत्ता ठीक हो गया था, एंड वाज अवेटिंग कलेक्शन, और वह इंतज़ार कर रहा है कि आए, आप आइए और उसे ले जाइए। Within minute about thirty feet of gleaming black metal drew up outside the surgery. कुछ ही मिनटों में लगभग तीस फीट की चमचमाती हुई काली रंग की लंबी कार चलते हुए सर्जरी के पास, सर्जरी के बाहर आकर रुक गई, यानी क्लिनिक के बाहर आकर रुक गई। The chauffeur open the door. मेरा एक कार्यकर्ता चौफर ने दरवाज़ा खोला। And I could just make out the figure of Mrs Pumphrey almost lost in the interior. और मैंने मिसेज पम्फ्री को देखा कि वो लगभग अपने आप में खोई हुई थी। Her hands were tightly clasped in front of her. उन्होंने अपना दोनों हाथ अपने सामने रखा था और दोनों हाथों को कस कर पकड़ रखा था। हर लिप्स ट्रेम्बल्ड, उनके होंठ काँप रहे, कपकपाए। ओ मिस्टर हैरियट, अरे श्रीमान Herriot, do tell me the truth, मुझे सच तो बताओ, is he really better, क्या वह वास्तव में अच्छा हो गया है, मेरा कुत्ता ठीक हो गया है? Yes he is fine, हाँ वह अच्छा है। There is no need for you to get out of the car, आपको कार से निकलने की ज़रूरत नहीं है। I will go and fetch him, मैं जाऊंगा और उसे ले आऊँगा। I walked through the house into the garden, मैं घर से होता हुआ बगीचे में पहुंचा। A mass of dogs was hurtling round and round the lawn and in their midst, ears flapping, tail waving, was the little golden figure of Tricki. कुत्तों के एक झुंड बगीचे में गोल गोल घूम रहे थे और उनके बीच में कानों को ऊपर करके फड़फड़ाता हुआ, पूँछों को लहराता हुआ छोटा सा सुनहरे कलर का कुत्ता था, ट्रिकी था। In two weeks he had been transformed into a lithe, hard muscled animal. दो हफ्ते में वह एक लचीला, कठोर मांसपेशी वाला जानवर बन गया था। He was keeping up well with the pack, stretching out in great bounds, his chest almost brushing the ground. कह रहे हैं वह बहुत अच्छा होता जा रहा था, उसके बॉडी में पैक बन गया था और वह बड़ी सीमा तक अपने शरीर को स्ट्रेच कर सकता था। कुत्ते लोगों को आपने स्ट्रेच करते हुए देखा होगा। His chest almost brushing the ground, और उसकी जो छाती थी, जब वो स्ट्रेच करता था तो उसकी छाती ज़मीन को छू जाती थी, ज़मीन को ब्रश कर देती थी। I carried him back along the passage to the front of the house. मैं उसे मैं उसे रास्ते से होकर घर के सामने ले आया। The chauffeur was still holding the car door open. Chauffeur अभी भी कार का दरवाज़ा ओपन किया हुआ था। When Tricki saw his mistress, जब ट्रिकी ने अपनी मिस्ट्रेस को देखा, ही टुक देखा, he took off from my arms in a tremendous leap, वह मेरी गोद से बहुत ही विचित्र ढंग से कूद गया। And sailed into Mrs Pumphrey's lap, और दौड़ता हुआ मिसेज पंफरी की गोदी में चला गया। She gave a startled ooh, वह चकित होकर ऊह बोली, यानी कि वो अपने कुत्ते से बिल्कुल डर गई। And then had to defend herself as he swarmed over her, licking her face and barking, और फिर उन्हें अपनी रक्षा करनी पड़ी क्योंकि वह उनके चेहरे वह उनके ऊपर लपक रहा था, उनके फेस को लिकिंग कर रहा था, चाट रहा था, एंड बार्किंग, और भौंक भी रहा था। During the excitement I helped the chauffeur to bring out the beds, toys, cushions, coats and bowls, none of which had been used. इस उत्तेजना के दौरान मैंने चौफर की मदद किया कुत्ते का सामान जैसे बेड्स, टॉयज़, खिलौने, कुशन्स, तकिया, कोट और उसका कटोरा, ये सब लाने में मदद किया। None of which had been used, जिसमें से किसी भी चीज़ का यूज नहीं हुआ था। As as the car moved away, जैसे ही कार वहाँ से चली गई, Mrs Pumphrey leaned out of the window, Mrs Pumphrey जो है अपना सिर कार की खिड़की से बाहर निकाली। Tears shone in her eyes, उनकी आँखों से आँसू चमक रहा था। हर लिप्स ट्रेम्बल्ड, उनके होंठ कपकपाए। O Mister Herriot, she she cried, अरे श्रीमान हैरियट, उन्होंने चिल्ला कर कहा, रो कर कहा, how can I ever thank you, मैं भला आपका कभी धन्यवाद कैसे कर पाऊँगी, कर सकती हूँ। This is a triumph of surgery, ये तो ऑपरेशन की जीत हो गई, सर्जरी की जीत हो गई। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे कुछ कठिन वर्ड हैं, वो भी आप सुन लीजिए। सॉसेज, सॉसेज का मतलब होता है finely minced meat stuffed into long cylindrical cases and divided into small length by twisting or tying. का मतलब ये होता है कि एक, एक ऐसा बोरा जिसका आकार सिलेंडर जैसा होता है, उस बोरे में कीमे जैस, कीमे जैसा मांस ठूस ठूस कर भरा जाए और थोड़ा थोड़ा दूर पर रस्सी से बाँध बाँध दिया जाए, जिससे कि कहीं कहीं पर वो बोरी उभरी उभरी दिखती है। ठीक है, इसे कहते हैं सॉसेज। तो ट्रिकी का शरीर बिल्कुल ऐसा ही था, सिलेंडर जैसा उसका शरीर था और हर तरफ उभड़ा उभड़ा मांस दिखता था जब वो बीमार था। रियूमी का मतलब होता है, इसका करेक्ट मतलब होता है सूजन होना या गठिया होना। आइए इसको हम आपको बता दें, इसको एक्सप्लेन किया गया है। Watery discharge from a mucous membranes specially of the nose or eye. एक बीमारी होती है जिसमें, जिसके अंतर्गत नाक से और आँखों से पानी जैसा म्यूकस जैसा बहता है, आप देखे होंगे, इसे रियूमी कहते हैं। लिस्टलेस का मतलब होता है लेजी, आलसी। लैकिंग एनर्जी एंड इंथुसिज्म, वही लेजी। लम्बैगो, लम्बैगो का मतलब होता है muscular pain in, in the lower part of the back lumbar region का मतलब होता है पीठ दर्द की बीमारी। रिजाइम, रिजाइम का मतलब होता है prescribed course of exercise and diet. जो डॉक्टर लिखते हैं कि आपको एक्सरसाइज करना है और आपको ये डाइट लेना है, इसे रिजाइम कहते हैं। तो बहुत से लोग इसका पालन करते हैं, बहुत से लोग रिजाइम का पालन नहीं करते हैं। डिस्ट्रास, डिस्ट्राट का मतलब होता है एक्सट्रीमली वरीड का मतलब बहुत ज़्यादा चिंतित होना। सर्जरी का मतलब क्लिनिक होता है जहाँ डॉक्टर इलाज करते हैं। Place where a doctor, a dentist or veterinary surgeon treats patients.
वही मतलब एक प्लेस जहाँ पर इलाज होता है। स्क्रीमेज, रफ और कंफ्यूज स्ट्रगल का मतलब होता है धक्का मुक्की करना। कन्वेल्सिंग का मतलब स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करना, रिकवरिंग फ्रॉम एन इलनेस, स्वास्थ्य लाभ प्राप्त करना। लीथ का मतलब फ्लेक्सिबल, लचकदार, क्योंकि ट्रिकी की बॉडी बाद में फ्लेक्सिबल हो गई थी। तो students, a TRIUMPH OF SURGERY का तीसरा पार्ट भी आपको मिल गया और आज ये लेसन समाप्त हो गया। Okay, thank you.